दोस्तों नमस्कार। अब यहाँ के करता धरता हम हैं।
मौली और कार्ल हवाई में अपनी शादी के दिन की तैयारी कर रहे हैं, जब तक कार्ल के दोस्त नील इंटरप्ट नहीं करते हैं कि Dupree खो गया है। वे साथ में Dupree को लेने के लिए गाड़ी में चले जाते हैं, जो गलत द्वीप पर उतर जाने के बाद एक प्रकाश विमान के साथ सवारी करने का अनुभव कर रहे थे। शादी से एक दिन पहले, मौली के पिता थॉमसन, जो कार्ल के काम करने वाली कंपनी के सीईओ भी हैं, कार्ल की खराबी पर हास्यपूर्ण टोस्ट करते हैं, जो दोनों के बीच एक विवाद की संभावना को संकेत देता है। बार में एक पूर्व उत्सव में, कार्ल Dupree को ध्यान नहीं देता है ताकि वह मौली के साथ हो सके, जब वह पीने की परंपरा को पूरा करने जा रहा हो। कार्ल और Dupree बाद में समुद्र तट पर मिला करते हैं, जब Dupree मौली के पिता के जोक्स पर हंसने के लिए माफी माँगता है और कार्ल को बताता है कि उसमें कार्लनेस है। कार्ल और मौली की शादी हो जाती है। कार्ल जब अपने काम पर वापस आता है तो मौली के पिता थॉमसन लैंड डेवलपमेंट में उन्हें प्रमोट कर देते हैं, हालाँकि यह कुछ हद बदल चुका है। थॉमसन के अद्भुत अनुरोध के साथ, जो कार्ल के नए वास्तुकला परियोजना की ड्रामेटिक पुनर्कल्पना है, उन्हें यह कहते हुए कि कार्ल को थॉमसन नाम लेना चाहिए और कार्ल को पुत्रजनन को रोकने के लिए वसेक्टोमी कराना चाहिए। अपने पदोन्नति को मौली के साथ मनाने के लिए घर लौटने से पहले कार्ल बार में जाता है, जहां वह नील और Dupree को पाता है। नील अपनी पत्नी की समय सीमा के कारण छोड़ देता है। Dupree का पता चलता है कि उसे नौकरी से निकाल दिया गया है, क्योंकि उसे शादी में शामिल होने की अनुमति नहीं थी, और फिर उसके किराए का अतिक्रमण हो गया। उसकी कार भी, क्योंकि यह कंपनी की थी। कार्ल Dupree को घर ले जाता है, मौली से पूछता है कि क्या वह थोड़ी देर तक रह सकता है जब तक कि वह पैरों पर खड़ा नहीं हो जाता। मौली शिष्ट रूप से हैं, हालाँकि स्पष्ट रूप से उन्हें फ्रस्ट्रेट है क्योंकि वह उत्तेजक और असाफ लगता है। मौली अपने काम की एक मुख्य स्कूल में पुस्तकालय के एक मोमन लाइब्रेरियन के साथ Dupree को सेट करती हैं। Dupree सहमत होता है, हालाँकि मौली को अचानक खाने के लिए घर से लौटते समय उन्हें साथ देखते हैं। रोमांटिक मोमबत्तियाँ फ्रंट रूम के सामने जल रही हैं और Dupree को बेन निकाल दिया जाता है। इसी बीच, कार्ल काम से लगातार तनाव में हैं, हालाँकि उन्हें और मौली को रात के खाने के लिए समय निकालते हैं। वापस आते समय वे भारी बारिश में बेंच पर बैठे हुए Dupree को पाते हैं जिनके साथ उनकी सामग्री है। मौली जिद करती है कि वे उसे फिर से ले जाएँ। कार्ल Dupree को स्पष्ट करता है कि इस बार वह व्यवहार करना चाहिए। अगले दिन, Dupree संशोधित करता है, लिविंग रूम को फिर से सजाता है और कार्ल के धन्यवाद पत्र करता है, साथ ही मोहल्ले के बच्चों के साथ दोस्ती करता है। कार्ल Dupree से प्रोत्साहित करता है कि वह मौली के काम पर करियर डे में जाए क्योंकि वह अपने काम में फंस गया था और उस रात Dupree मौली के लिए बड़ा खाना पकाता है। हालाँकि कार्ल फिर से देर से हैं, इसलिए मौली और Dupree बिना उसके शुरू कर देते हैं। जब कार्ल अंत में दिखता है तो उसे थोड़ा जलन होता है कि वे साथ में रात का खाना खा रहे थे और एक लड़ाई होती है। कार्ल Dupree को बाहर निकालता है, एक अफवाह की संदेह में, जो Dupree को चौंकाता है। अगली रात, मिस्टर थॉमसन खाने के लिए घर पर होते हैं।
Dupree नल को चढ़कर अपनी बस्ते वापस लेने के लिए चुपके से अंदर घुस जाता है और रात के खाने के दौरान अंदर के मेहमान Dupree को छत से गिरते हुए सुनते हैं। Dupree बाहर मिलता है और उसे खाने के लिए आमंत्रित किया जाता है। मिस्टर थॉमसन Dupree को पसंद करते हैं और उन्हें मछली पकड़ने के लिए कहते हैं, जो Carl को गुस्सा दिलाता है, जो मेज पार कूदकर Dupree को गले लगाने की कोशिश करता है। थॉमसन को संघर्ष के बाद Carl को मुंह पर मोमबत्ती के साथ मारते हैं। एक अस्पताल से गर्दन ब्रेस के साथ लौटने के बाद Dupree और Molly मिस्टर थॉमसन से अपने नए दामाद के बारे में क्या सोचते हैं, जबकि Carl चला गया था। अगले सुबह Dupree सभी स्थानीय बच्चों को Carl की खोज करने के लिए बुलाता है। Dupree अंत में बार में Carl को ढूंढता है और उसे Molly के पीछे भागने के लिए प्रेरित करता है। Dupree Carl को मदद करता है मिस्टर थॉमसन के कार्यालय में घुसने में, जबकि Dupree पाको, सुरक्षा गार्ड को विचलित करता है, जबकि Carl अपने ससुराल के कार्यालय में पहुंचता है और उससे संघर्ष करता है। दोनों अंत में समझौते पर पहुंचते हैं और थॉमसन अपने एजेंडे को Carl के साथ नाराजगी का स्वीकार करते हैं। Dupree और Carl घर लौटते हैं, जहां Carl और Molly फिर मिलते हैं, Carl को माफी मांगते हुए और सब कुछ सुझाने के लिए सहमत हो जाते हैं। Dupree एक लेखक और प्रेरणादायक वक्ता बन जाता है। पाको अब उसके साथ उसका दूसरा नंबर हो जाता है।